बहुत सिद्धी सी, सिंपल सी बात हमें समझ में आ रही है कि आत्मा ने यहां से शरीर छोड़ा बाबा ने जैसे बताया उसका गर्व पहले से त्यार उस आत्मा ने वहां मूव करना यदि किसी आत्मा का रोल है कि उसने वहां अभी और पार्ट बजाना है मलब बिना शरीर के उस परिवार में कोई पार्ट बजाना है तो वो पार्ट बजाएगी इसमें हमें किसी परकार का डाउट क्रेट करने की जुरुत नहीं है क्या होदा है कि कोई अभी उन्होंने उस परिवार की आत्माओं को कुछ बताना है या सुख देना है, सयोग देना है किसी दूसरी आत्मा का शरीर लेकर वो उनको बताएगी, सुख देगी या दुख देगी और यदि जाना है तो जाना है मूग करना है तो मूग करना है ज़िए थोड़ी देर कोई रुकना है तो वो रुक सकती है ऐसा कोई वो क्योंकि रोल के मताबिक चलना है क्योंकि शरीर लेना भी रोल के अनुसार है रुकना भी रोल के अनुसार है बेड़ पर पड़े रहना भी रोल के अनुसार है खौमा में चले गए हैं और बेड में पढ़िए साल लग गया, दो साल लगया, पांस साल लगया यह आत्मा का रोल है अब उसने गर्व में प्रवेश कर भी लिया है और उसके बाद भी वो गर्व से बाहर आते है यह नहीं के गर्व में जी गई है तो चिपा गई है अब वो बाहर नहीं आ सकते है वो वहां से बाहर आ करके भी अपना रोल यदि उसने प्ले करना है तो करती है आप आत्मा इस शरीर में है इस शरीर में होते हुए भी आप दिन में भी सो सकते हैं रात में भी सो सकते हैं इस शरीर को rest में देकर आप आत्मा जाकर किसी भी आत्मा को सुख या दुख देना है तो देकर वापिस अपने शरीर में आ सकते हैं हर आत्मा को अपना role play करना है role में accuracy रहती है role में कोई परिवर्थन या कमी नहीं आ सकते है चाहे वो मैं आत्मा ने किसी आत्मा को जाकर सुख देना है या दुख देना है मैं सो गया, दिन में भी सो गया और शरील को छोड़ा और गया दस मिन में अपना हिसाब बराबर किया और वापिस आ गया दो गंटे में हिसाब बराबर किया वापिस आ गया साप बराबर करना है चाहे मुझे वहां जाकर उनको सुक देना है या चाहे मुझे वहां जाकर उनको दुक देना है जैसे यह ब्रह्मा बाबा का साक्षय अतकार है कि उनके चाचा ने शरीर छोड़ा तो उनको वहाँ बैठे हुए मैसूस हुआ अब उनका यह अपना अनवव था कि ब्रह्मा बाबा ने अनवव किया उससे ब्रह्मा नहीं था संपूर नहीं था उसने जो अनवव किया वो अनवव यह है जो आपने बताया कि उन्होंने देखा कि आत्मा जो है पाउं तक गई और पाउं से वापिस आई और यहां से निकल कर चले गए अब इसी प्रकार का अनभव विवेकानन्द ने भी लिखा कि रामा कृष्णा ने जिस समय शरीर छोड़ा उस आत्मा ने मेरे में ही परवेश कर लिए ये अपने उसका अनभव था ये उसका अनभव था और मैं देख रहा हूं कि मेरे सामने एक भाई ने शरीर चोड़ा बिल्कुल मेरे को देखते देखते उसने शरीर को चोड़ा मैंने देखा कि उसकी आंख जैसे बुझ गई एक दब जो चमक रही थी आंख चमकती हुए आंख बुझ गई जैसे फैड हो गई तो मतलब कहने का मतलब यह है कि आत्मा लाइट है वो निकली है वो अल सेल दोनों केस जो मैंने देखे जो चमक थी आंख में वो चमक नहीं रही तो अब उसको उन्होंने लाइट के रूप में जाते हुए देखा अब मेरा अनुगाव मेरा है क्योंकि मैं सामने बैठा हूँ उन्होंने आनुगाव जो किया उन्होंने लिख दिया मैं उसको डि बेर सोते हैं। और यदि जोधिन्गों पृता दो गहाए तो पैरों कि लगाते हैं। अब आजगी और बाकी शरीर और का ईगकर ऑनर나 है। ऑगी ज़ Do dostाई मतलगंे चार दो कृता। रॉर सिहाने बजर्ग होते थे। वह इस परकारional से बताते पूरी बोडी के जो मैसेज हैं चाहे पैर में हम सुई चुबाएं तो मैसेज नहीं वहाँ आना है आत्मा ने वहाँ जाकर करना क्या है आत्मा वहाँ जाकर पैर को चला नहीं सकती आत्मा ने तो यहीं से पैर को चलाना है यहीं से नर्वस सिस्टेम के मताबिक मैसेज देना है कि मूव करो जिसे एक फिलम में आपने देखा कि इसको अचानक अटाइक हुआ और इसकी टांगे चलेगे वो चेर पर अब देखा कि बेटे को पर जना गाड़ी चलने वाली है तो एक दम उसके ब्रेण ने ओर्डर किया और इसके वो दोड़ पड़ी अचानक दोड़ पड़ी तो यह देखा गया, स्टड़ी किया गया तब इसको फिलम में दिखाया गया अगया कि नर्वस सिस्टम कब काम करना शुरू करते और कब रुख जाए इसका कुछ नहीं कह सकते है तो जिसके कल देख रहा था में एक बहुत अच्छा दोड़ने वाला दोड़ते दोड़ते हाट प लुक्तर चैट कर लोगा देखा देखा और रहा जोगा देखा रहा तो दोड़ते हां पूसरा देखा अब कहने का यह है कि यह कोई वो नहीं है क्योंकि इसके पिछे बित्तना भी करेंगे में बात हमें आत्मा की समझने थी आत्मा के बारे में बहुत क्लियर समझना है कि हर आत्मा को अपना एकाउंट बराबर करना ही करना है चाहे वो इस शरीर के अंदर रहते हुए करे थोड़ी दिर के लिए शरीर को छोड़ कर जाए वह आपिस आ जाए चाहे इस शरीर को पर्मनेट छोड़ करके फिरिसार बराबर करे, चाहे पर्मनेट छोड़ कर दूसरा शरीर ले करके, गर्भ में होते हुए भी अपना एकाउंट बराबर करे जाती है प्रंतु यदि उसका रोल है तो वो रोल गर्व से पहले भी बराबर कर सकती है गर्व लेकर के भी बराबर कर सकती है क्योंकि गर्व से बाहर आने में उसे कोई रुकावट नहीं है आत्मा को कोई ऐसा नहीं है, आत्मा का रोल मेन, रोल की अदाप पर आत्मा ने चलना, शरीर का उसे कोई भी साब नहीं है.